आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Welcome question है the reason why water ponds appear less deep. हम लोग से पूछा है कि जो वाटर पॉन्ड है वो हम लोग को आ, कम गहरा क्यों दिखता है, रिफ्रैक्शन के कारण, रिफ्लेक्शन के कारण, प्रिज्म के कारण या डायरेक्ट इंप्रेशन के कारण। ठीक है, तो इसका हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। हम लोग जानते हैं कि रिफ्रैक्शन क्या होता है। रिफ्रैक्शन क्या होता है, अगर कोई बॉडी रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम पे जाता है तो जो इंसिडेंट होता है रे, ठीक है, वो क्या करता है, टूवर्ड्स नॉर्मल बेंड करता है। ठीक है, वो टूवर्ड्स नॉर्मल रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन आ, हम लोग जानते हैं, लेकिन जब हम लोग जानते हैं लाइट जब अगर डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगा, ठीक है, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगा तो वह क्या करेगा, वो away from the normal reflect कर जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही जो हमारा पॉन्ड है वो एक मीडियम से डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में ट्रैवल करता है, जिसके कारण उसका जो आ, आ, क्या बोलते हैं, आ, उसका वो हम लोग को लेस डीप दिखता है, क्योंकि वो अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाता है, नॉर्मल से दूर। जो यहाँ दिखना चाहिए वो हम लोग को यहाँ दिखता है। जैसे अगर हम लोग कोई पॉन्ड में आ, जैसे एक पॉन्ड है, ठीक है, इसमें हम लोग पत्थर यहाँ हम लोग को जो पत्थर एक्चुअली यहाँ है वो हम लोग को यहाँ दिखेगा। क्यों दिखेगा? क्योंकि वो रेयरर डेंसर से रेयरर मीडियम में आ रहा, जिसके कारण वो जो लाइट जो है डेंसर से रेयरर मीडियम में आ रहा, तो जो इंसिडेंट लाइट होगा वो नॉर्मल पे ना बेंड होके वो अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगा और हम लोग को यहाँ का ऑब्जेक्ट यहाँ दिखेगा। ठीक है, तो हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, हम लोग को पॉन्ड लेस डीप क्यों दिखता है, रिफ्रैक्शन के कारण। ठीक है, तो हम लोग का आंसर हो जाएगा रिफ्रैक्शन।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।